बीमार चल रहे lalu prasad yadav की मुश्किलें एक बार फिर से बढ़ सकती है। दरअसल चारा घोटाले मामले में सजाप्ता lalu prasad yadav फिलहाल जेल से बाहर हैं और दिल्ली के एम्स में इलाज करा रहे हैं। उनकी तबीयत खराब है। पिछले कई महीनों से जब वह रांची जेल में थे तब भी वो रिम्स के अंदर इलाज करा रहे थे। उसके बाद उन्हें जमानत मिली तो सीधे दिल्ली पहुंचे। दिल्ली में उनकी तबीयत ज़्यादा बिगड़ी हुई थी, लिहाजा भर्ती करा दिया गया। महीनों अस्पताल में रहने के बाद राजद सुप्रीमो lalu prasad yadav अपनी बड़ी बेटी मीसा भारती के घर पहुंचे और वहीं से lalu prasad yadav पटना भी पहुंचे। हालांकि पटना से दिल्ली वापस जाने के बाद lalu prasad yadav को चक्कर आने लगे, जिसके बाद उन्हें फिर एम्स के इमरजेंसी वार्ड में भर्ती कराया गया। उसके बाद उन्हें आईसीयू में शिफ्ट कर दिया गया। अभी भी lalu prasad yadav का जो है इलाज एम्स के अंदर चल रहा है। इस बीच चारा घोटाले मामले में एक जो बड़ा जो जानकारी है वो निकल के सामने आ रहा है। आपको बता दें कि lalu prasad yadav की जो चारा घोटाले मामले हैं उनमें से सबसे बड़ा जो एक मामला था उसमें अब डे टू डे सुनवाई आज से होनी शुरू हो जाएगी, यानी सोमवार से lalu prasad yadav की जो सुनवाई है वो शुरू हो जाएगी। हालांकि इसमें राजद सुप्रीमो खुद उपस्थित नहीं रहेंगे, उनके अधिवक्ता इस मामले में उनके तरफ से दलीलें देंगे। हालांकि आपको बता दें कि राजधानी पटना में भी, बिहार में भी चारा घोटाले से जुड़े एक मामले में lalu prasad yadav हाजिरी लगा चुके हैं और यहाँ भी आ मतलब 30 नवंबर को जो है अगली तारीख मिली है कोर्ट से। अब पटना रांची में lalu prasad yadav के लिए प्रतिदिन जो कोर्ट है वो सुनवाई करेगा। इससे राजद सुप्रीमो की मुश्किलें इसलिए बढ़ जाएगी क्योंकि जिस मामले में सुनवाई होनी है उसमें कोर्ट का साफ निर्देश है कि डे टू डे इस मामले की सुनवाई की जाए और उम्मीद यह किया जा रहा है कि एक महीने के अंदर इस मामले में भी फैसला आ जाएगा। इसके बाद क्या एक बार फिर से lalu prasad yadav जेल जा सकते हैं, क्योंकि चारा घोटाले के तकरीबन चार मामले में lalu prasad yadav पहले से ही सजाप्ता है। झारखंड में चारा घोटाले से जुड़ा यह पांचवा मामला है। डोरंडा कोषागार से एक सौ उनचालीस पॉइंट पैंतीस करोड़ रुपए की अवैध निकासी का मामला है। यह चारा घोटाले में सरकारी पैसे के गबन का सबसे बड़ा मामला है। इस मामले में सीबीआई के वकील ने कोर्ट में दलीलें पेश कर दी है। सीबीआई के केस संख्या आरसी सैंतालीस ए बट्टा छियानवे में आरोपी राजद अध्यक्ष lalu prasad yadav के वकील सोमवार से कोर्ट में उनके बचाव में बहस करेंगे। हम आपको बता दें कि चारा घोटाले मामले में डोरंडा कोषागार से एक सौ उनचालीस पॉइंट पैंतीस करोड़ रुपए की अवैध निकासी से जुड़ा यह मामला है। इसमें lalu prasad yadav, पूर्व सांसद Jagdish Sharma, doctor R K Rana, PSC के तत्कालीन अध्यक्ष ध्रुव भगत समेत 110 आरोपी हैं। इस मामले में अभियुक्त बनाए गए 70 लोगों की ओर से उनके वकीलों ने बहस पूरी कर ली है। अब lalu Prasad, Jagdish Sharma, doctor R K Rana, PSC के तत्कालीन अध्यक्ष ध्रुव भगत समेत दूसरे नेताओं की ओर से अपने बचाव में कोर्ट में बहस होनी है। आरोपियों की ओर से बहस पूरी होते ही इस मामले में फैसला भी आ जाएगा। दरअसल हाईकोर्ट ने इस मामले की सुनवाई जल्द पूरा करने का निर्देश दे रखा है। लिहाजा रांची में सीबीआई के विशेष एसके शशि की अदालत में डे टू डे इस मामले की सुनवाई हो रही है। जिस रफ्तार से मामले की सुनवाई हो रही है, उसमें अगले महीने तक फैसला आने की पूरी उम्मीद जताई जा रही है। सवाल अब यह उठ रहा है कि क्या lalu prasad yadav को चारा घोटाले के इस मामले में भी सजा होगी। झारखंड में चारा घोटाले के चार मामले में अब तक फैसला आ चुका है और उन चारों में lalu prasad yadav को सजा हुई है। lalu yadav चारा घोटाले के मामले में सबसे पहली बार 30 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे को 135 दिनों के लिए जेल भी गए थे। यह वही मामला था जब lalu prasad yadav बिहार के मुख्यमंत्री हुआ करते थे और उस समय चारा घोटाले का जो मामला सामने आया था, उसके बाद lalu prasad yadav को उन्नीस सौ सत्तानवे में जेल भी जाना पड़ा था। हालांकि लालू 135 दिन की सजा काटकर जमानत पर बाहर आ गए। चाईबासा ट्रेजेडी से सैंतीस पॉइंट सात करोड़ की अवैध निकासी का मामला लालू को पाँच साल की सजा भी हो चुकी है। जो दूसरे मामले हैं उनमें lalu prasad yadav को जिन मामलों में सजा हुई है उसकी हम चर्चा कर रहे हैं कि चाईबासा ट्रेजेडी मामले में lalu prasad yadav को पाँच साल की सजा हुई, देवघर ट्रेजेडी मामले में lalu prasad yadav को साढ़े तीन साल की सजा हुई, चाईबासा ट्रेजेडी से तैंतीस पॉइंट सड़सठ करोड़ की अवैध निकासी का जो दूसरा मामला था उसमें भी lalu prasad yadav को पाँच साल की सजा हुई। वहीं दुमका ट्रेजेडी से तीन पॉइंट तेरह करोड़ की अवैध निकासी का जो मामला था उसमें भी दो अलग-अलग धाराओं के तहत lalu prasad yadav को सात सात साल की सजा हुई। वहीं पटना की सीबीआई कोर्ट में बांका कोषागार से छियालीस लाख रुपए की अवैध निकासी का भी मामला फिलहाल चल रहा है, जिसमें तीस नवंबर से lalu prasad yadav की सुनवाई होनी है। हालांकि इस मामले में lalu prasad yadav ने तेईस नवंबर को ही पटना में पेश हुए थे। हालांकि लालू की गुहार पर कोर्ट ने उन्हें व्यक्तिगत तौर पर पेशी से छूट दे दी। इस मामले में लालू समेत कुल अट्ठाईस आरोपी हैं। lalu prasad yadav तेईस नवंबर को जब कोर्ट में पेश हुए थे तो उन्होंने कहा था कि उनकी तबीयत खराब रहती है, ऐसे में वो सशरीर उपस्थित नहीं हो। उन्होंने कोर्ट से ये अर्जी लगाई थी, जिसके बाद कोर्ट ने कहा था कि ठीक है, आप नहीं, आपके वकील इस पूरे मामले में बहस आपके तरफ से करेंगे। तो lalu prasad yadav को पटना हा जो सीबीआई की विशेष न्यायालय है उसमें से थोड़ी सी राहत जरूर मिली हुई थी, लेकिन रांची से lalu prasad yadav के लिए ये जो टेंशन वाली खबर है, चिंतित करने वाली खबर है, वो निकल के सामने आ रहा है, क्योंकि अब lalu prasad yadav के चारा घोटाले के सबसे बड़े मामले में एक बार फिर से डे टू डे सुनवाई होनी शुरू हो रही है। तो फैसला एक महीने के अंदर आने की उम्मीद है। फैसले को लेकर कई जो जानकार हैं, कानून के जानकार, उनका कहना है कि जो अन्य मामले उसमें अगर lalu prasad yadav को सजा हो चुकी है तो इस मामले में भी सजा लगभग तय है।
तंत्र मंत्र के बादशाह, भारत के जाने माने सर्वश्रेष्ठ।
गुरु खान बंगाली।
मिलेगा हर समस्या का समाधान गारंटी के साथ।
मेरी बेटी की शादी के लिए बहुत से रिश्ते आते थे, पर कोई ना कोई अड़चन पड़ जाती थी। इसी वजह से मेरा पूरा परिवार बहुत परेशान था। बाबा जी की दुआओं से आज मेरी बेटी एक बड़े घर की बहू बनी।
भटको चाहे जहां, काम होगा सिर्फ यहाँ। ग्रह कलेश, कर्ज मुक्ति, प्रेम विवाह, जादू टोना, पति पत्नी में अनबन, सौतन या दुश्मन से छुटकारा, विदेश यात्रा में रुकावट, फिल्मों में प्रवेश और कोर्ट कचहरी जैसी समस्याओं का समाधान।
गुरु खान बंगाली। घर बैठे पाएं समाधान। अभी कॉल करें eight double four eight two double seven nine zero three.